पेस नमबर आपको निकलना है 63 यह वाला पेस और इसमें है body part के related कुछ activity तो चलो learn करते हैं students तो students देखो यहाँ पे क्या इखा है filling the blanks with the correct letter to complete work मतलब कि यहाँ पे आपको blanks दिखने हैं इसी तरह से आपको full paste के blank दिखने देखो यहाँ पे दिखने हैं यहाँ पे blanks तो आपको क्या करना है यह सारी blanks में आपको letters लिखने हैं ओके तो आपको भी students मेरे साथ देख देखने letters लिखने हैं ओके students और letters के साथ साथ हमें यह fully word बोलना है ओके तो चलो start करते हैं students अभी हम तो first यहाँ पे देखो I see with my dash मतलब कि students आप किससे देख सकते हो अपकर body में से कुनसा ऐसा part है जिससे आप कुछ चीज देख सकते हैं चलो बताओ yes हमारी eyes eyes से हम कोई भी चीज देख सकते हैं अगर हमारी eyes ही नहीं होती ऐसे हैं ठख दो तो आपको कुछ दिखाए देगा नहीं न तो यहाँ पे आएगा eyes ओके तो यहाँ पे हम लिखेंगे small letter e देखो students यहाँ पे आपको लिखना है ओके यहाँ पे आप लिखोगे small letter e चलो इसी तरह से सारी blends film कर लेंगे now next is I smell with my dash मतलब की आप smell कहां से करते हो कोई भी चीज माण लो कि अच्छा अच्छा खाना बन रहा है तो उसकी smell अपको कुन से पाट से आएगी yes nose से very good अगर आप अपना nose इसे पाट करतो तो किसे आएगी smell नहीं आएगी ना तो nose से हाँ कोई भी चीज smell कर सकते हैं तो यहाँ पे आएगा small letter e और वो बढ़ गया पूरा nose का smell ओके चलो now next I test with my test मतलब कि आप कोई भी चीज खा रहा है हो कोई भी चीज खटी है कडवी है मिठी है तो वो आपको केसे पता चलेगा आपकी town से right this is your town right तो अब हमारी town से यह ice cream का test भी पता चुन जाता है right तो यहाँ आपका खाव लिखने के letter e तो आपका बन जाएगा ओ टांट का smell okay students now next I'm here with my dash मतलब कि students आपको कोई भी चीज सुनाए देगी तो वो कोन से पत से सुनाए देगी हमारे year से right अगर मैं आपको यह वीडियो में कुछ बोल रही हूं तो आपको सुनाए दे रहा है ना right तो हमें year से सुनना होता है ना अगर आपके year से बन हो जाए तो नहीं सुनाए देगा कुछ तो आप कहां से सुन सकते हो अपने year से okay तो यहां पर आपको लिखना है small letter e तो वो हो जाएगा आपके year का picture okay now students यह activity तो आपने अच्छे से मेरे साथ कर ली अभी यह बार बार repeat करना और फिर taste, smell, feel, कुछ भी देखना, कुछ भी सुनना वो सब आप feel करना okay so thank you